नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। आइए आज हम सभी जानते हैं मूली खाने के फ़ायदे और नुकसान के संबंध में। मूली हमारे सलाद का आम हिस्सा है और यह बहुत सारे रस के साथ स्वाद में तीखी या मीठी होती है। मूली विभिन्न आकार में सफ़ेद, लाल, बैंगनी या काले रंग की होती है। यह लंबी और बेलनाकार या गोल हो सकती है। यह कच्ची या पकाकर खाई जाती है। मूली के बीज से प्राप्त तेल का उपयोग कई उत्पादों और स्वास्थ्य प्रयोगों के लिए किया जाता है। रोजाना सुबह एक कच्ची मूली सोकर उठने के बाद ही खाते रहने से कुछ ही दिनों में ही पीलिया रोग ठीक हो जाता है। मूली के फायदे करेंगे आपको बवासीर से मुक्त। जी हाँ, मूली के सेवन से हृदय विकारों का खतरा कम हो जाता है। मूली के औषधीय गुण हैं कैंसर में लाभकारी। चूँकि मूली एक डिटॉक्सीफायर है और विटामिन सी, फोलिक और एंथोसाइनिन में समृद्ध होती है, इसलिए यह कई प्रकार के कैंसर, विशेष रूप से कोलन, किडनी, आंतों, पेट और मौखिक कैंसर के उपचार में लाभकारी है। इसके साथ साथ मूली के कुछ एक नुकसान भी हैं, वो भी आइए जानते हैं। क्योंकि कोई भी औषधि होती है उसका जितना फ़ायदा होता है उतना ही नुकसान भी होता है अगर आप उसका सही मात्रा में उपयोग नहीं करते हैं तो। मूली के साथ मछली का सेवन नहीं करना चाहिए। मूली खाने के तुरंत बाद दूध का सेवन नहीं करना चाहिए। गलत खाद्य संयोजन के नियमों के मुताबिक काले चने के साथ मूली को खाने से मना किया गया है। इसके अधिक सेवन से भूख में कमी, मुंह और गले में दर्द और सूजन इत्यादि हो सकता है, इसीलिए इसका अत्यधिक मात्रा में सेवन ना करें। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी से जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।